हेलो फ्रेंज ये रेखिए मैं आपके लिए फिर से एक और नएट जानका डोलमेट लेकर आई हूँ ये रेखिए जिसको हमने 5 कलर से बनाया हुआ है ये रेखिए एक दो तीन चार और ये पांच पांच कलर से मैंने इसको बनाया हुआ है ये रेखिए इसमें मैंने एक दो तीन चार चार कलियां बना ली है और इस ये छे कली का बनके कंप्लिट होगा चार कली मैंने बना ली है दो कलियां बाकी है अब भी बनानी ये रेखिए और मैं आपको यह शुरू से ही बताऊंगी किस तरह से मैंने यह बनाया है यहां से मैंने फंदे डालके इसको शुरू बात की है उसी तरह से मैं यहां से आपको इसको बनाना बताऊंगी बहुती simple तरीके से और बहुती easy तरीके से आपको ये बनाना बताएंगे आप इसे काफी जल्दी बना के complete कर लोगे ये देखिए 6 कली का बनके complete हुया है ये ये देखिए JIMte अभी दो कलीयां बाखी है बनानी और हमने इस तरह से ये देखिए his flower डाले हुए है आप अपनी पसंद के कोई भी कलर ले सकते हैं और इसे पुरानी चुन्नी और साड़ी से भी बना सकते हैं यहाँ पर मैंने पांचो कलर की बूल में बनाया हुआ है यह और यहाँ पर यह मैंने 28 फंदे डाले हुए है 20 और 8 मैंने फंदे ले लिये हैं यहाँ पर जितना बड़ा आपको चाहिए आप इसी हिसाब से फंदे डाल के इसको बना सकते हैं और इसके लिए मैंने 9 नंबर शलाई ली हुई है तो देखिए यहाँ पे मैंने 28 फंदे डाल के इसको उल्टी तरब से इसमें मैंने डिजाइन बनाना शुरू कर दिया है यह देखिए तो उसी तरह से मैं आपको यहाँ पे एक सलाई बना करके दिखाऊंगी तो प्लीज वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें शियर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह प्यारा सा हमारा टेवल मैट आपको कैसा लगा और आप से किसी भी तरह سے उज़ कर सकते हैं टेवल मैट की जगा या डोर मैट की जगा या पूजा असन की तरह तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते है तो यहाँ पे मैंने 28 फंदे ले लिये है अब यहाँ पर हमने यह वाला color अपना लगा देना है, तो देखिए यहाँ पर इस तरह से, इसी तरह से मैंने शुरुवात से फंदे डाल के इसको बनाया है, यह देखिए, तो यहाँ पर मैं फंदे इस तरह से एक सलाई बना लेती हूँ, और यहाँ पर मैंने फंदे डालते हुए ही डिजाइन को बनाया तो इसी तरह से आपने बनाना है जिस तरह से हम आपको बता रहे हैं यह इसको हम अंदर की तरफ ले लेते हैं तो यह मैं एक सलाई बना के यहां पर कम्प्लीट कर लेती हूं प्लीज आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें तो देखिए यहां पर दो, चार, छे, साथ, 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 फंदे बना लिए हैं 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 और यह लाश्ट का 28 तो देखिए यहां पर मैंने एक सलाई बना लिए और मैं सीडिस लाई को भी इसी तरह से बना लेती हूं यह देखिए, तो देखिए मैंने यहां पर अपना सीधी सलाई बना लिए और लाश्ट का फंदा मैं सीधा बना लूँगी इस तरह से यह देखिए सलाय को हम पलेट लेंगे अब यह दEKहां से हमने एक सलाय बना ली है और यहां पर मैंने फंद डालते विये ही इसको बनाया है डिजाईन को तो देखि जिस तरह से यह मैं आपको बताऊंगी सहें उसी तरीके से Disney बिजाइन को बनाना है तो देखिए यहां पर कि एक दो दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेहरा चोदा पंद्रा इसे बना ली है इसके बाद हम यहां पर अपना व्लावर डालेंगे तो आप अपनी पसंद का कोई भी इसमें ले सकते हैं है तो यहां पर मैं रेड में अपना यह रहें की दो फंदा मैं अपना रइड से बना लूँ में यह रखिए दो फंदे रैड के बना लिए है 16 फंदे यह बना लिए है आगे के फंदे हम यह रखे ग्रीन कलर से बनाएंगे एक दो और यह तीन चार पांच छे स्थाट और यह आठ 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 फंदे मैंने गिरीन से बना लिए है दो फंदा मैंने लाश्ट का छोड़ दिया है शुरू बात मैंने इसी तरह से की है यहां से यह सेम इसी तरीके से तो यहीं से सलाई को पलट लेंगे सीधी सलाई में जो फंदा हमारा जैसा है उसी कलर से हम इसको बनाएंगे आठ फंदे गिरीन कलर से दो फंदे फिलावर वाले रेड से सोला फंदे आगे के जो हमारा बेस कलर है उससे हम बना लेंगे यहां पर फिलावर वाले बना लिए है अब यह रेखिए यहां पर आगे के फंदे इसी कलर से हम बना लेंगे सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम इनको बना लिए इस तरह से तो यहां पर यह देखिए सीधी सलाई हमारी हम बना लिए हैं कि दिजाइन की पहली सलाई हमारी हो चुकी है सलाई को पलट लेंगे पलटने के बाद यहां पर हम अपना सोला फंदे बना लेते हैं टोटल पूरे दूसरी सलाई में यह देखिए पहुती सिम्पल सा डिजाइन है एक बार प्लीज वीडियो को पूरा देखें अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा तो रेखिए यहां पर हमने पूरा अपना सोला फंदा बना लिया है दूसरी सलाई में इसके बाद दो फंदे हम यह रेड से ही बनाएंगे इस तरह से यह रेखिए फ्लावर वाले और आगे के यह आठ फंदे हम छे फंदा हम यह रेखिए अपना वेस कलर से ही बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे छे फंदे मैंने इसी कलर से बना लिया लाश्ट के दो फंदे गरीन के छोड़ दिये हैं यही से सलाई को पलट लेंगे और सीधी सलाई में हम जो फंदा जैसा है उसी कलर से बना के इनको कंप्लिट करेंगे यह रेखिए यह छे फंदे और दो फंदे और दो फंदे और बाकी के यह फंदे तो सीडी सलाई को बना लेते हैं तो देखिए मैंने यहां पर एक फ्लावर अपना डाल लिया है और डिजाइन की हमारी दो सलाईया हो चुकी है यह सलाई हमने पूरी इसी कलर से बना ली थी यह देखिए अब हमने फिर से उल्टी तरफ आना है तो यहां पर यह रिखिए अब हम यहां पर अपना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस, ग्यारा और यह बारा 16 फंदों मैंसे मैंने 12 फंदे बना लिये हैं अब यहां पर यह रिखिए चार फंदे हैं हमारे तो यहां पर हम अब दूसरा फ्लावर डालेंगे यह बाला तो देखिए किस तरह से दो फंदे हमने एक, दो दो फंदे मैंने रेड से बनाए बाकी के दो फंदे यह हैं इन्हें मैं रेड से बनाऊंगे कलर से यहां पर हम ग्रीन कलर से बनाएंगे यह देखिए एक दो और यह वाले भी मैं ग्रीन से बना लूँगी दो तीन चार पांच छे चार और यह देखिए आठ फिर से लाश्ट के मैंने दो फंदे छोड़ दिये हैं जो हमारा बेस कलर लगा हुआ था उससे मैंने दो फंदे छोड़ दिये यही से मैं अपना टन कर लूँगी सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम इसको बनाएंगे यह रिखिए यह आठ फंदे ग्रीन से दो फंदे फिलावर वाले बाकी के बारा फंदे वेस कलर से तो सीधी सलाई में यहां पर बना चुकी अब यह रिखिए यह बारा फंदे हम इसी तरह से बना लेंगे कुछली सलाई में हमने फिलावर अपना डाला था अब यह बारा फंदे हम इसी तरह से बनाते हैं यह देखिए ह। और दो फंदे रेड बारे फ्लावर वाई यह देखिए एक दो अब यहां पर मैंने आठ फंदे ग्रीन के बनाए थे अब आपना बेस कलर लगाएंगे छह फंदे बनाएंगे यह देखिए एक दो ती चार पांच और यह शे लास्ट के फिर से दो फंदे छोड़ दिये जो भ सलाई को पलट लेंगे और सीधी सलाई को पूरा इस तरह से बना लेंगे छह फंदे यह बना लेते हैं और यहां पर दो फंदे रेड के दो सलाईयों में हमारा यह फुलावर पूरा बन के कंप्लिट होता है अब यहां पर यह फुलावर हमारा बन चुका है कि अब यहां पर हम अपना आठ फंदे बनाएंगे बेस कलर के बारा थे कि देखिए कि सलाई को पलट लेंगे ये रेखिए एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नौ ये रेखिए आठ फंदे बना लिये हैं अब चार फंदों में फिर से हम अपना दूसरा फ्लावर डालेंगे ये रेखिए एक दो दो फंदों में और दो फंदे हमारे पास हैं अब ये हम अपना यहां से ग्रीन कलर लगाएंगे ये रेखिए इस तरह से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ दो फंदे लाश्ट के फिर से चोड़ें सीधी सलाई को जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बना लेते हैं तो सीधी सलाई को बना चुके हैं फुलावर हमने डाल दिया है पहली सलाई बन चुकी है फुलावर की सलाई को पलट लेंगे पलटने के बाद हम अब अपना पहली सलाई है दूसरी फुलावर की सलाई है तो यह हम आठ फंदा अपना बना लेते हैं इसी तरह से फुलावर हमने पिछली स्लाई में डाल दिया था यह देखिए अब यहां पे दो फंदा रेड का यह देखिए और यह छे फंदे बेस कलर से एक दो टीर चार पांच और यह छे फ्लाई को पलट ले लेगे तो यहां पे अभी आट फंदे बाकी हैं तो यहां पे अभी हम दो फ्लावर बनाएंगे एक फ्लावर और डाल लेते हैं इसके बाद लाश्ट वाला फ्लावर आपको फिर दिखाएंगे तो ये रिखे एक, दो, तीन, चार, चार फंदों में और चार फंदों में इसी तरह से ये फ्लावर यहाँ पर डालते हैं और चार फंदों में मैं आपको फिर से बताओंगी तो चलिए फिर भी दिखा देते हैं एक बार और कि रहके 8 पंदे थे यहां पर अब हम चार फंदा अपना बना लेंखें एक दो तीन चार में फिर से मैं अपना डालूं हम यह देखिए एक और यह दो हैं दो फंदे हम कि कि यहां पर से गरीन लगादेंगे यह देखिए दो फंदे मेरे सलग के हैं एक है दो कि मैं दो आय चार यह मैंने फ्लावर वाले फंदे भी गरीन बनाए हैं और यह 6 फंदे हैं तो इन में हम यह देखिए 5-6-6-7 औरा यह आठ गिरिन वाले हंदे 8 बनने हैं और बेस कलर वाले फंदे 6 बनने हैं यही से सलाई को पलत लेंगे तो यहाँ पर एक प्लावर वाली बनाएंगे इसी तरह से सीरी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बना के इसको कम्प्लिट करेंगे तो देखे फैंस यहां पर हम चार प्लावर अपने डाल चुके हैं एक दो तीन चार यह देखे इसमें भी इसी तरह से एक दो तीन चार अब मैं आपको यह वाला बता रही हूं यहां पर प्लाश्ट वाला तो चार फंदे बेस कलर के हैं अभी यह रेखे यहां पर हम प्लाश्ट के दो फंदों में इस तरह से फ्लावर डाल लिए हैं आगे के फंदे हम आठ ग्रीन से बनाएंगे रेखे एक दो तीन चा पाच, छे, साथ और यह आठ लाश्ट के दो फंदे फिर से छोड़ी हूं सलाई को पलट लेंगे और सीधी सलाई में यह रेखे आठ फंदे यह बना लेते हैं और दो फंदे रेड वाले बना लेते हैं यह रेखे पीछे धागा और रेड को आगे लाएंगे प्लाश्ट का फंदा हम सीधा ही बनाएंगे ताकि यह रेखे अच्छे से हमारा फ्लावर के साथ सभी परीन सिंग के साथ आया है सलाई को पलट लिए हैं अब ये रेखे यहां पर दो फंदा अपना रैड से ही बनाएंगे एक दो दूसरी सलाई में अब यहां से 6 फंदा अपना बेस कलर से बना लेंगे एक दो तीर चार पांच छे लाश्ट के हम फिर से दो फंदे चोड़ दिये तो यहां पर 6 फंदे बेस कलर के दो फंदे पलावर के और यानि की 8 फंदे हमारे अभी इसी तरह से है अब यह देखिए यहां पर हम सीडी सलाई को बना लेते हैं पीछे दागा दो फंदे अपना के प्लावर का यह देखिए दो सलाईयों में फ्लावर बन के मंके मिद्स दुटे हो रहा हैं तो यहां पर दो सलाई आपना पूरी सलाई का यहां से यहां से बैगे आपना गिरिन से बना दूंगे, इस तरह से, 28 पंदों को सभी को हम बना लेंगे, तो 8 पंदे मैं यह बना लिए हैं, और बाकि के जो सभी फंदे मैंने छोड़े हैं, दो-दो करके सभी को मैं बना लिती हूं, दिखिग, यहांपे मैं तूरिश लाई को बना चुकी हूँ और लाश्ट के बेस कलर वाले फंदे मैंने दो नहीं बनाए है और यहीं से हम पलट लेंगे गे रिखिए बाकी के यह लाश्ट के दो फंदे मैंने नहीं बनाए सबी फंदे मैंने बना लिए और सीधी सलाई को भी मैं बना लेती हूँ गेर देखिये तो चलिए … बनाते हैं स्ब्राइच को फिर दिखाते हैं अपको तो देखे ! यहाँ पर पूरी बन चुकी है और आदी , फत्ती बन की के अब जिस तरह से हम आगे की तरफ ले गए है.. अब उपर की तरफ हम.. नीचे की तरफ ले जाएंगे उपर से हम नीचे की तरफ तो देखे किस तरह से पिलकुल इजी है बहुती तो देखे आसानी से नीचे बाले फ्लावर बन चुके हैं अब ये देखे यहां पर हम दो फंदा अपना ये देखे फ्लावर से बनाएंगे ये देखे एक दो आगे के फंदे हम अपना छे फंदा बेस कलर से बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो देखे अपने आपसे ही पता चल रहा है कि यहाँ पे गिरीन आएगा यहाँ पे अपना बेस कलर आएगा फिर गिरीन आएगा इस तरह से तो देखे 6 फंदा बनाके अपना सलाई को पलट लिए है अब उपर की तरफ से हम नीचे की तरफ जाएंगे यह देखिए तो देखिए और लाश्ट का फंदा सीधा तो यह देखिए उस तरह ऐसे हैं 6 फंधा बेस कलर का है, दो फंधे फ्लावर के हैं अब हम क्या करेंगे यहाँ पे अब फंधा ना फ्लावर से ही बनाएंगे यह रीखिए इस तरह से और आगे का फंदा हम गिरीन से बनाएंगे तो यहाँ पे यह रीखिए 1-2-3-4-5-6 और दो फंदा ये रखें यहां पर गिरिण आ रहा है तो दो फंदा हम गिरिण का Robbie का लास्ट कर ले लेते हैं और यहीं से सलाइ को पलट हार दैल मैं अब यहां प्रोलश्च कहतें में और दूति कुम क्रेंगे में है हुआ हुआ कि यहां पे हमने अपना शुरुवात कर लिया और देखिए आमने सामने दोनों फ्लावर बन चुके हैं अब यहां पे यह फ्लावर बन होगा और यह वाला फ्लावर यहां पे डल जाएगा तो देखिए किस तरह से तो यह दो फंदे मैं यहां पे अपना बेस कलर से बना लूँँ है यह देखिए एक दो और दो फंदे आगे से लूँँ है तीन चार चार फंदे हो चुके हैं दो फंदा अपना फ्लावर के बनाएंगे फिर से एक दो और आगे का फंदा हम अपना छे फंदा बेस कलर से बना और दो फंदे अपना आगे से ले लेंगे चार पांच शे स्लाई को पलट लेंगे तो हम इसी तरह से उपर की तरफ जाके नीचे की तरफ जाते हुए रहेंगे नीचे हमारे सभी फुलावर एक एक करके बंद होता हुआ जाएगा यह देखिए इस तरह से रेड वो आगे लाएंगे यह देखिए इस तरह से अब देश कलर से बना लेते हैं चार फंदा लाश्ट का फंदा सीधा अब यह देखिए यहाँ पर चार फंदा हम इसी कलर से बनाएंगे यह देखिए दो तीन चार दो फंदा फ्लावर वाला इस तरह से अब आगे हम अपना यह देखिए गिरिन लगाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और यह दो फंदे लाश्ट के जो छोड़े हैं उनको हम बना लेएंगे तो देखिए आठ फंदे हो चुके हैं और डिजाइन हमारा यहीं से यहीं तक आ रहा है यह देखिए सीधी सलाई को बना लेते हैं कि यहां पर हमने उपर की तरफ दो फुलावर बना लिए हैं और यह अब हम यहां पर तीसरा फुलावर अपना डालेंगे तो देखिए किस तरह से अब यहां पर हमारे चार फंदे हैं यह तो हमने यहां पर यह रिखिए चार फंदों में मैंने ये दो सलाईया बना ली है यानि कि दौनों तरफ की चार सलाईया यहाँ पे भी यह रिखिए एक दो और यहाँ पे भी एक दो अब यहाँ पे यह रिखिए हम एक दो तीन चार दो फुलावर वाले चार बेस कलर से ही बनाएंगे इनको यह हमने नीचे की तरफ गिरीन से बनाए थे तरफ यह देखिए बेस कलर से बनाएंगे दो हो चुक गे रिखे दो चार छे छे फंदे हो चुके हैं और दो ग्रीन के आगे से ले लेंगे गे रिखे दो मैंने ग्रीन से आगे से ले लिए हैं और हम आगे के भी अब हम यहाँ पर अपना दूसरा फ्लावर बना रहे हैं गे रिखे तो यहाँ पे 2, 4, 6, 8 फंदे मैंने बना लिए है दो फ्लावर के बनाओंगी यह दिखे इस तरह से और आगे की फंदे बेस कलर से 1, 2, 3, 4, और यह दिखे चार, 5, और यह 6 सलाई को पलट लेंगे सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है यह दिखे उसी कलर से हम बना लेंगे तो सीधी सलाई बना ली है यह दिखे इस तरह से यह हमारे फ्लावर यहाँ पे भी यह अपना बेस कलर बढ़ता हुआ जा रहा है और फ्लावर वाले फंदे कम होते हुए जा रहे है तो अब हम यहां पर यह रेखी क्या करेंगे तीन चार पांच छे साथ और यह आठ आठ फंदे बना लिए दो फ्लावर वाले दो अब यह रेखे यहां पर हम अपना ग्रीन लगा देंगे एक दो तीन चार पांच छे और दो फंदा आगे था यह रेखी आमने सामने डिजाइन को आ रहा है यह रेखी तो यहां पर आठ फंदे हो चुके है तो देखी फ्रेंच यहां पर आठ फंदे हैं और यहां पर एक, दो, तीन तीन फ्लावर बन चुके हैं अभी दो flower बाकी हैं ये वाले तो रेखे आठ फंदे यहां पर और आठ फंदे अब हम यहां पर अपना तीसरा flower डालेंगे ये रेखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ फंदे बना लिए दो flower वाले बन करेंगे और दो फंदे आगे से लेंगे ग्यारा, बारा बारा फंदे हो चुके हैं अब यहाँ पे अपना दूसरा फ्लावर बना देंगे एक, दो अब यह रेखिए यहाँ पे अगे कि चे फंदे बेस कलर से बनाएंगे दो, तीन, चार और यह रेखिए अगर आपको gap दिखे तो gap के लिए फंदा उठा लें इस तरह से और दूसरे फंदे के साथ उसको बना लिए पाँच और ये छे यहीं से सलाई को पलट लेंगे सीधी सलाई में जो फंदा जैसा है उसी कलर से हम बना लेते हैं यहाँ पर हमने चार फ्लावर अपना डाल दिया है अब यह वाला फ्लावर हम लाश्ट का आपको बता रहे हैं तो देखिए यहाँ पर बारा फंदे यह बनाते हैं दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह ग्यारा और यह बारा और यह देखिए फ्लावर वाला, 13, 14, 15, 16, 16 फंदे बन चुके हैं अब यह देखिए आगे का हम यहाँ पर फ्लावर डालेंगे एक, दो और आगे का छे फंदा बेस कलर से बना लेंगे तो बहुत ही इजी है और बहुत ही आसानी से बन जाता है यह देखिए दो फंदे आगे से ले लेते हैं इस तरह से यही से सलाई को पलट लेते हैं और सीधी सलाई को जो फंदे जैसे हैं उसी कलर से बना लेते हैं 16 फंदे यह बना लेते हैं दो हम प्लावर वाले और 6 फंदा यह तो देखिए यहां पर सीधी सलाई को बना लिए हैं युटी सलाई पर हैं तो 16 फंदे यह हम यह देखिए बना लेते हैं इनको इसे आप पुरानी चुन्दी और साड़ी से भी बना सकते हैं और यह रेखिए यहां पर आप दो फंदा अपना 16 फंदे बना लिए हैं बेस कलर से और दो फंदे फिलावर वाले यह छे फंदा है यह हमारा आगे के आप गिरीन लगा देते हैं यहां पर एक दो ती चार पांच छे और दो गिरीन का आगे से ले लेते हैं साथ आठ और यह फंदे हमारे अभी छुटे हुए हैं तो यहां पर फिलावर का डिजाइन हमारा पूरा हो चुका है यह देखिए बहुत ही असानी से बना लिया है और अच्छे से कंप्लिट हो चुका है यह अब हम सीधी स्लाइग को बना लेते हैं और लाश्ट में आपको फिर दिखाते हैं तो देखिए पांचों फ़लावर हमारे बन चुके हैं यहां 4 पर यहाँ पत्ती बन के लिखें यहां पर अपना यही से लेके यहां तक पूर अपना बेस कलर लगाएं तो यहां पर यह एक ही लाश्ट में दो फंदा इसका छुटा हुआ है एक सलाई हम इसी कलर से हम बनाके अपना कम्प्लीट कर लेंगे इसी तरह से मैंने सभी पत्तियों को बनाया है शुरू बात से फंदे डालके आपने सहम इसी तरीके से इसको बनाना है चाहे आप पुरानी चुन्य और साड़ी से बना रहे है और चाहे आप बूल्स में बना रहे है बनाने का तरीका सहम रहेगा यह देखे सभी फंदे इसी कलर से हम बना लेंगे लाश्ट में दो फंदा इसी कलर का छुटा हुआ है वो भी हम गेड़ी की यहां से फंदा उठा लेते हैं और इनको इसके साथ बना लेते हैं तो देखिए यहां पर बनके कम्प्लिट है अब क्या करेंगे यहां पर सीडी शलाई को बना लेंगे फिर से अपना छटी पती को मैंने इसी तरह से सबी पत्तियों को बनाया है अब हम यहां से फिर से अपना यह जामनी कलर लगाएंगे और इसी तरह से फ्लावर डालेंगे इसी तरह से मैंने यहां से यह रिकी कम्प्लिट किया है इसको बनाना शुरू किया है फंदे डालके मैंने यहां पर सोला फंदे बना लिये हैं 16 फंदों में बना के मैंने यहां पर उसी तरह डिजाइन बना लिया है तो देखिए सब भी पत्यां मैंने इसी तरह से बनऄ हुई है अब हम यहां पर छटी पत्य अपनी बना के complete करेंगे यह रिखिए बनाना अपने इसी तरह के से है जिस तरह से मैंने आपको ये पत्ती बना करके बताई है देखिए अच्छे से ये बहुती सुंदर से फ्लावर बनके आए हैं हमारे के रिखिए तो चलिए मैं चटी पत्ती को भी कम्प्रिट करती हूं और इसके बाद आपको फिर दिखाती हूं वीडियो अच्छा ल बनाते हैं चटी पत्ती को